क्या लग रहा है मोनू, कौन जीतेगा?
इस बार तो बीजेपी सत्ता से बाहर होगी।
वैकेंसियों की की जाए तो वैकेंसियों के मामले में मतलब मोदी सरकार बिल्कुल फैल रही है। जो वादे किए हैं उन्होंने युवाओं से बिल्कुल युवाओं को ठग लिया। युवा एक इस
राशन वाशन अनाज मिल रहा है?
अरे राशन है हमें सदाउना चाहिए भैया, आईने हम ने को मत दे राशन, हमें ना यह जरूरत ना है। राशन दिए तो और हम हरामी बनेंगे।
जैसे भैया ने बताया था सत्ता से बाहर, क्यों सत्ता से बाहर? इसमें ना तो गरीब मर रहा है ना अमीर मर रहा है, मर रहा है मध्यम वर्ग का इंसान।
किसान है आप?
पर कम हाँ किसान आदमी हूँ मैं, पर यार के एसडीएम और के का पटवारी सर हम रिश्वत मांग रहे हैं, अब रिश्वत हम कहाँ से देते हैं बता? बराबर रिश्वत मांग रहा है, एक लाख रुपए रिश्वत मांग रहा है, मैं कहाँ से दे दूँ, मैं गरीब आदमी हूँ।
सलीम आगरा से हो, खुश हो सरकार से?
कहाँ खुश है भैया, काम धंधा नहीं है बिल्कुल भी। ऑटो चलाते हैं दिल्ली से, काम धंधा नहीं है। चालान भी पंद्रह पंद्रह सौ रुपये, दो दो हज़ार रुपये के चालान है। काम लोग किराए का टेम्पू चलाते हैं, कहाँ से भरेंगे मालिक क्या तालाब।
बार बार ये बात कह देते हैं कि हम पंद्रह करोड़ या तीस करोड़ लोगों को हम रोटी खिला रहे हैं, रोटी खिला रहे हैं। केवल रोटी खिलाने से काम नहीं चलेगा। मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं? आप रोटी मत खिलाइए, आप रोजी दीजिए, रोजी रोटी जरूरी है।
नाराज हैं, खुश हैं सरकार से, क्या लगता है?
भैया के बिल्कुल नहीं आनी चाहिए कि सरकार, या में इतना बड़ा भ्रष्टाचार, इतनी बड़ी रिश्वतखोरी कि जाकी कोई सीमा नहीं।
हाँ।
लेकिन इसके अंदर मैं एक चीज़ देखता हूँ, जब भी ये लोग आते हैं तो अपना एक नया नारा लेके आते हैं कि अब की बार चार सौ के पार, तीन सौ के पार।
हाँ। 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 हाँ।
लेकिन मैं बुराई नहीं करूँगा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है अब की बार सत्ता से बाहर।
हाँ। हाँ। सत्ता से बाहर।
हाँ
बिल्कुल।
बढ़िया काम कर रहा है योगी आदित्यनाथ।
योगी को प्रधानमंत्री बनाओगे, फिर मोदी जी को कहाँ भेजोगे?
मोदी तो अब रिटायर हो जाएगा सर पचहत्तर साल बाद।
रिटायर होने वाले इस बार मोदी जी को रिटायर कर रहे हैं आप।
हाँ जी सर, रिटायर।
नमस्कार, मेरा नाम राघव है और आप Molitics देख रहे हैं। टीम Molitics की चुनाव यात्रा अब पहुंच चुकी है मथुरा से आगरा, और आगरा में जानने की कोशिश होगी कि यहाँ की पब्लिक का 2024 के चुनाव को लेकर के मूड क्या है, आगरा के मुद्दे क्या हैं, आगरा की पब्लिक चाहती क्या है। हम इस समय मौजूद हैं आगरा कैंट के रेलवे स्टेशन के पास और हमारे आसपास लोग अपने सफ़र को पूरा कर रहे हैं। कुछ साथी भी हैं जो बात करेंगे। आइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है सरुण प्रकाश।
सरुण प्रकाश। सरुण, आ, क्या लग रहा है 2024 के चुनाव में कौन जीतने वाला है और कौन दावेदारी मजबूती से रख रहा है?
फिलहाल विपक्ष में तो अभी कोई नहीं है।
विपक्ष में कोई नहीं है, तो कौन जीतने वाला है?
मोदी।
मोदी। क्या लगता है क्यों? मतलब कुछ पांच काम गिनवाइए मोदी सरकार के जिसकी वजह से लगता हो कि वो जीतने वाले हैं।
उन्होंने सबसे पहले जनधन खाते खुलवाए, ठीक है, आयुष्मान योजना और ऐसी कई जैसे गरीब कोरोना के अंदर ना गरीबों को फ्री में राशन दिया है जो हकदार है, और खासकर ऐसी महामारी के अंदर मतलब सीरीज सीरीज बाई सीरीज सभी को टीके लगाए हैं।
हम्म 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 हम्म।
ऐसा नहीं है बीच में इसमें भ्रष्टाचार हुआ है कि छोटे बड़े को पहले लगा दिया, जान पहचान को पहले लगा दिया, सभी को एक क्रम वाइज मतलब कि उस हिसाब से टीके लगाए हैं।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
मैं ना ट्रक चलाता हूँ,
ट्रक चलाते हैं। कहाँ तक पढ़ाई की आपने?
मैंने बीएड की हुई है।
बीएड की हुई है, तो बीएड के बाद रोजगार के अवसर नहीं है क्या?
नहीं है, लेकिन अब योग्यता नहीं है उस हिसाब से अब कुछ नहीं कर सकते अपन।
अच्छा, योग्यता की कमी है, अभाव है।
हाँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा अजहर मोहम्मद।
अजहर मोहम्मद। अजहर, क्या लग रहा है कौन जीतेगा इस बार 2024 चौबीस में?
मोदी जी।
मोदी जी जीतेंगे?
मोदी जी जीतेंगे।
क्यों जीतेंगे?
वो अच्छा काम करा रहे हैं, बढ़िया काम, अच्छा काम करा रहे हैं।
क्या काम करा रहे हैं? अरे कोई अच्छा काम का नाम होगा ना।
काम जो रोड वगैरह है, सड़क वगैरह और डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है।
अच्छा, डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है। और इसके अलावा कोई और नहीं दिखता है आसपास जीतता हुआ?
नहीं नहीं, कोई नहीं दिखता है।
विपक्ष में कोई नहीं है। क्या नाम है आपका?
इकबाल।
इकबाल। इकबाल, क्या लगता है कौन जीतने वाला है इस बार?
मोदी जीतेगा भाई।
मोदी जी जीतेंगे। आपका क्या नाम है?
मोदी जी। मेरा नाम दाऊद। दाऊद।
दाऊद। अरे आपके नाम का तो बड़े चर्चे रहते हैं।
हाँ, दाऊद भाई।
क्यों दाऊद भाई, क्या लगता है दाऊद, इस बार 2024 में कौन जीतने वाला है?
मोदी जी।
राहुल गांधी को कोई लोग क्यों ऐसा नहीं कहते कि वो जीत पाएंगे, इतनी बड़ी यात्रा कर रहे हैं, क्या कारण है?
राहुल गांधी को हम जानते ही नहीं है।
इसका काम भी तो कराएं भाई, काम वाम भी तो हो जैसे हो रहा है।
हैं?
आप देख रहे हो, आप लोग आप लोग आप लोग देख रहे हो जिस तरीके से यहाँ पर सुविधा है, सबरी चीज़ें बन रही हैं, कूड़ा बिखरा नहीं है पहले ऐसा, समझ रहे हो आप आप देखने वाले हो।
या इधर आओ थोड़ा सा, इस तरफ आइए आप सभी लोग। हम्म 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 सफाई हुई है यहाँ पे बहुत ज्यादा।
जी बिल्कुल सब कुछ।
क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं?
देखिए सर, मैं my name Sunil Kumar, और अगर आप मेरी बात पूरी सुने तो, तो मैं अपना स्टेटमेंट दूंगा।
हाँ, नहीं पूरी सुनेंगे बिल्कुल।
Okay, I want to come front here.
या हाँ
Okay, yeah now what is your first question, tell me please. आप मुझे तो पूछिए।
सुनील, 2024 का चुनाव आ रहा है, 10 साल से भाजपा की सरकार है, इस बार किसे चुना जाएगा और क्यों चुना जाएगा?
जी जी ओके। देखिए, इस बार जिसको भी चुना जाएगा, एक अच्छी सरकार को हम लोग चुनना चाहेंगे, ठीक है ना, जो इस देश के लिए एक एग्जाम्पल स्टार्ट करे, because there are so many people here, you can see they have no any job, they have no any employments.
हम्म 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 hmm hmm हाँ
So now the India needs a great in the field of the employments.
हम्म
और इस चीज़ में ये गवर्नमेंट जो आप बता रहे हैं, जो मोदी सरकार, हालांकि मुझे मोदी सरकार से कोई एलर्जी नहीं है, लेकिन इसके अंदर मैं एक चीज़ देखता हूँ, जब भी ये लोग आते हैं तो अपना एक नया नारा लेके आते हैं कि अब की बार 400 के पार, 300 के पार।
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ
लेकिन मैं बुराई नहीं करूँगा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है अब की बार सत्ता से बाहर।
हाँ हाँ सत्ता से बाहर, बिल्कुल, क्योंकि ऐसे मुद्दे हैं, बेरोजगारी है भयानक स्तर पे, भुखमरी है, तो अ, जिस
हाँ, ये मेरा जो नारा है, मैं, मैं ये मैं अपना खुद, अब मैं कोई नारा नहीं बोल रहा हूँ, अब की बार सत्ता से बाहर, सत्ता से बाहर।
हाँ हम्म
मुझे सिर्फ एक ही चीज़ से इनसे एलर्जी है, because I am also a unemployed unemployed person, because मैं एक एजुकेशन फील्ड में काम करता हूँ, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में हूँ।
हम्म hmm हम्म
तो देखिए, आप क्या चाहते हो? आप ये चाहते हो कि मेरे पास एक गरीब, किसी रिलेटिव का मेरे पास एक बच्चा है जो मेरे घर में आके मैंने उसको शरण दी है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ इस, इतनी नहीं है कि मैं सिर्फ उसको रोटी खिलाऊं, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि उस बच्चे का फ्यूचर को मैं ब्राइट करूं और मैं उसको स्ट्रांग बनाऊं।
हाँ हम्म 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 हम्म
तो ये जो बार बार ये बात कह देते हैं कि हम 15 करोड़ या 30 करोड़ लोगों को हम रोटी खिला रहे हैं, रोटी खिला रहे हैं, केवल रोटी खिलाने से काम नहीं चलेगा।
हम्म
मेरी बात समझ रहे हैं कि नहीं?
हम्म
आप रोटी मत खिलाइए, आप रोजी दीजिए, रोजी रोटी ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म
ये फ्री का जो राशन आप दे रहे हो ना, ये ज़रूरी नहीं है, मुझे नहीं चाहिए, किसी को नहीं चाहिए।
हम्म हम्म
क्या चाहिए भैया आपको? सो मैं इनसे, अरे चाहिए, हाथ उठाइए।
किसी को चाहिए?
बना रहोगे स्लोगन ने
है
हम्म
आलसी
हाँ नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं नहीं जस्ट लिसन टू मी। देखिए बाबा जी की बात कही है, इन्होंने आलसी बनाया। नहीं, मैं इनकी बात बिल्कुल नहीं मानता कि इन्होंने आलसी बनाया है।
आइए आप इधर भी आइए।
नहीं नहीं, देखिए जब किसी आदमी को भूख लगती है ना, तो वो जो वो चीज़ उस समय उन्होंने दी वो भी बहुत कारगर है।
हम्म हम्म हम्म
मैं ये नहीं ताली बजा दो इस बात में, ये नहीं कह रहा।
हम्म
उन्होंने जिस समय जिन लोगों को रोटी दी उस समय इसकी ज़रूरत थी हमारे देश में, जिस समय कोविड चल रहा था, तो वो एक बहुत बड़ी बात थी।
हम्म
आज हम आप कह देते हैं कि रोटी नहीं चाहिए, जो भूखा होता है वो उसके दर्द को समझ सकता है, लेकिन अब वो रोटी से हम आगे निकल के आ गए हैं।
हम्म हम्म हम्म
आप मेरी बात समझ रहे कि नहीं? कहते हैं ना रोटी के बाद बोटी भी चाहिए, तो बोटी से मतलब मेरा उस तरीके से नहीं है, रोटी के बाद यहाँ रोजी रोटी से है।
हम्म हम्म
तो अगर गवर्नमेंट इस तरीके के कोई चीज़ सोच रही है, वो अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में कर रही है, तो ये बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म
और मैं बताऊँ, मेरे पास I have a one formula, अगर गवर्नमेंट चाहे तो हर एक प्रति व्यक्ति को गवर्नमेंट जॉब दे सकती है, अगर ये चाहे तो।
हम्म हम्म कैसे देगी बताइए?
वो आप पूछिए कैसे, तो मैं बताता हूँ। ओके, मैं बताता हूँ ऐसे देगी, क्योंकि आप एक चीज़ को डेटा तैयार करिएगा, इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग खड़े होंगे जिनके परिवार में आज तक किसी को गवर्नमेंट जॉब नहीं होगा, आज नहीं दो पीढ़ी से तीन पीढ़ी से नहीं होगा।
हम्म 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 हाँ
तो मैं चाहता हूँ उन तीन पीढ़ी वालों में से, दो पीढ़ी वालों में से उनके हर एक घर के आदमी को रोजगार दीजिए।
हाँ हाँ
अब आप कहेंगे कहाँ से रोजगार लाएंगे, मैं बताता हूँ, जिस आदमी की जैसी काबिलियत होगी, जो आदमी पढ़ा लिखा हुआ है उसको उस हिसाब से रोजगार दीजिएगा।
हाँ हाँ हाँ
जिस फैमिली में अनएजुकेटेड आदमी है भैया उसको चौकीदार बनाओ, किसी डीएम के कार्यालय में रखिएगा, कहीं सरकारी स्कूल में उसको चढ़ा दीजिए।
हम्म
मतलब हर हालत में एक आदमी को आपको रोजगार देना ही पड़ेगा।
तभी गरीबी दूर हो पाएगी।
जी हाँ, गरीबी का मतलब ये थोड़ी है कि भाई एक आदमी रसगुल्ले उड़ा रहा है, दूसरे के पास बेचारे का चटनी भी नहीं है, तो ये it is completely wrong.
क्या नाम है तुम्हारा?
राम किशन। हाँ हम जी ऐसी मजदूरी काम करते हैं।
रामकिशन, क्या करते हो? मजदूरी काम। कहाँ से हो?
हाँ। मैं तो छत्तीसगढ़ से हम लोग।
छत्तीसगढ़ से।
हम्म।
क्या लग रहा है यहाँ की सरकार बदलनी चाहिए, सरकार में कुछ नया होना चाहिए या सब ठीक चल रहा है?
वो तो बिल्कुल सही कह रहा है जी कुछ नया होना चाहिए। जो हाँ जो आप
नया होना चाहिए। किसको चुनोगे फिर? मोदी नहीं तो कौन? ये सब लोग बड़ा एक सवाल करते हैं कि मोदी नहीं तो कौन, तो कौन होना चाहिए? तुम्हें कौन लगता है?
देखो जी अब मोदी अब देखो कर रहा है तो मोदी का सब कराया है।
हाँ हम्म
हाँ बाकी बाकी इन भाई साहब ने जो भी कहा बिल्कुल सही कहा एक नंबर बात किया इसने।
हम्म उनकी बात सही है।
हाँ हाँ बिल्कुल सही है हाँ।
क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
मैं मथुरा जिले से आया हूँ और तहसील छाता है मेरी।
हाँ अच्छा, ये बताइए, ये जो 2024 का चुनाव होने वाला है, पिछली दो बार से भाजपा सरकार है, इस बार भी सेम सरकार रहनी चाहिए, नाराज हैं, खुश हैं सरकार से, क्या लगता है?
हमारा भाई भाई भैया के बिल्कुल नहीं आनी चाहिए कि सरकार।
हाँ
या में इतना बड़ा भ्रष्टाचार, इतनी बड़ी रिश्वतखोरी कि जाकी कोई सीमा नहीं।
अच्छा,
अधिकारी इतने खुले आम रिश्वत ले रहे हैं। तहसील छाता में पटवारी आदेश कर दिए एसडीएम ने कि इनको कुरा दाखिल किया जाए और वहाँ दूसरी पार्टी पे तो पैसा लेके मेरे कुराने दाखिल नहीं कर रहा है और बराबर रिश्वत मांग रहा है, एक लाख रुपए रिश्वत मांग रहा है। मैं कहाँ से दे दूँ, मैं गरीब आदमी हूँ।
तो रिश्वत ना रुक रही, इतनी ज़ोर से रिश्वत ले रहे हैं अधिकारी या सरकार की दाई रिश्वत खोर। भाई भ्रष्टाचार इतना फैलो जाके कोई सीमा नहीं।
हम्म।
भाई हम बहुत दुखी हैं सरकार से।
राशन वाशन अनाज मिल रहा है?
अरे राशन है हमें सदाउना चाहिए भैया, आईने सब ने को मत दे राशन, हमें ना यह जरूरत ना है। राशन दिए तो और हम हराम ही बनेंगे। हराम को जब मिलेगा खावे को तो हम काय काम करेंगे खेतन में।
किसान हैं आप?
पर कम हाँ किसान आदमी हूँ मैं, पर यार के एसडीएम और के का पटवारी सरे हम रिश्वत मांग रहे हैं, अब रिश्वत हम कहाँ से दे दें बता।
हम्म। तो सरकार तो कह रही है आप कंप्लेन करिए और बड़ी कार्रवाई है।
अरे कितनों कंप्लेंट, रात दिन कंप्लेंट करते करते हम हार गए, पर कोई सुनाई नहीं है रही हमारी।
हम्म। और खेती से अगर जुड़े मुद्दे देखें, आपकी फसल जो बेचते हैं उसका दाम वाम ठीक मिल पाता है?
अरे ना मिल पावे भैया,
कौन सी फसल करते हैं?
हम धान करते हैं और गेहूं करते हैं,
तो धान गेहूं इस बार एमएसपी पे बिका कि नहीं बिका?
ना बिक्यो हमारो।
काहे क्यों नहीं बिका? एमएसपी पे तो मूल्य तय है ना, फिर क्यों नहीं बेचते?
अरे तय यार नंबर ही नहीं आवे, माँ इतनी भीड़ इकट्ठी है यार, नंबर ही ना आवे
तो फिर तो घाटा हो जाएगा।
और घाटो तो जा ही रहो हमारो। और फिर अधिकारी हमें वैसे ऊपर तक खा रहे हैं, तहसील में चले जाओ, एसडीएम को न्यारो पैसा चाहिए, पटवारी को न्यारो चाहिए, पेशकार को न्यारो चाहिए। हम कहाँ से देते हैं, गरीब आदमी हम किसान आदमी है। अब गए हमारा एसडीएम ने आदेश कर दियो करा के लिए पटवारी के लिए, और पटवारी एक लाख रुपये मांग रहा हूँ, हम कहाँ से दे दें एक लाख रुपया। यार भ्रष्टाचार इतना फैलो, रिश्वत ना रुक रही या सरकार में बिल्कुल।
रिश्वतखोरी का भी आरोप लग रहा है। आ, क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
मेरा नाम राजेश सिंह है।
राजेश, कहाँ से हो?
मैं जिला आगरा तहसील फतेहाबाद गांव भोजपुर।
आगरा से हो। क्या लग रहा है कौन बनेगा इस बार प्रधानमंत्री और क्यों?
प्रधानमंत्री अभी तो योगी बढ़िया काम कर रहा है, योगी आदित्यनाथ।
योगी को प्रधानमंत्री बनाओगे, फिर मोदी जी को कहाँ भेजोगे?
हाँ जी हाँ जी। मोदी तो अब रिटायर हो जाएगा सर पचहत्तर साल बाद। हाँ जी सर, रिटायर हो जाएगा।
रिटायर होने वाले तो इस बार मोदी जी को रिटायर कर रहे हैं आप।
जी सर, मोदी तो अभी आज से आएंगे तो अब मोदी ने खुद योजना काढ़ी है, पचहत्तर साल बाद मोदी रिटायर हो जाएंगे, इसलिए योगी आदित्यनाथ ही आएंगे।
हम्म। क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं?
सलीम, सलीम आगरा से सर।
सलीम आगरा से हो।
हाँ
खुश हो सरकार से?
कहाँ खुश है भैया, काम धंधा नहीं है बिल्कुल भी। ऑटो चलाते हैं तरीके से, काम धंधा नहीं है। चालान भी पंद्रह पंद्रह सौ रुपये, दो दो हज़ार रुपये के चालान है। कहाँ हम लोग किराए का टेम्पू चलाते हैं, कहाँ से भरेंगे मालिक क्या तालाब चालान भरो, कहाँ से भरें चालान?
पूरी तनख्वाह चालान में चली जाएगी।
चालान में जाती है भैया, जैसी ही गाड़ी लाता है तुरंत आया चालान में दे। पंद्रह सौ का चालान कोई तो है, पहले सौ रुपये में चालान छूटता था, आज पंद्रह सौ में छूट रहा है। और कहीं भी कुछ भी किसी से को, कोई सुनने को तैयार नहीं होता। दो मिनट में आकर फोटो खींचता है बस कैमरे से, कह लिया चलती गाड़ी से ही खींच लिया पाँच सौ का चालान।
हम्म।
ये कौन सा तरीका, सुबह से शाम तक की हमारी मेहनत चली जाती है। इससे कहाँ खुश होंगे बताओ? कैसे बीवी बच्चे पालेंगे, कैसे क्या करेंगे? बच्चों की पढ़ाई लिखाई सब बंद पड़ी हुई है, कुछ नहीं करवा रहे अभी।
हम्म।
कैसे क्या होगा? ये क्या सरकार है? ये बताओ भाई साहब। इससे कुछ नहीं होता कि ये बन गया कि वो बन गया, कम से कम ये भी तो देखो किसी का रोजगार बढ़े।
हम्म।
रोजगार ही नहीं है, सवारी नहीं है, और क्या कुछ भी नहीं है।
रोजगार नहीं है,
जब आपके पास पैसा नहीं हो आप मेरे को कहाँ से दोगे, कैसे जाओगे? सवारी वही बोलती है कि इतने पैसे ले लो इतने, इतना तो महंगाई गैस की है, गैस कितनी बुक है, दो ढाई सौ की गैस पुगती है, तीन सौ रुपये किराया चले जाता है, हमको क्या बचेगा?
सही बात। हम्म। हम्म।
सौ पचास तो आदमी खाता बाहर रहता है, क्या बचेगा?
हम्म।
रोजगार नहीं है बिल्कुल भी भाई साहब।
और ये जो लोग कहते हैं कि मोदी जी ने दो करोड़ रोजगार दिया, बड़ा बेहतरीन कर दिया है, पहले ऐसा नहीं था कांग्रेस के शासन में, वो लोग ऐसा क्यों कहते हैं फिर?
भैया कांग्रेस के शासन में जो नहीं था, जो कहते हैं कांग्रेस के शासन में तो उनको मालूम होगा भैया।
हाँ।
जो जिसको मिल जाती है वही बोलता है कि दिया है, और जिसको नहीं मिली नहीं दिया है।
हाँ।
मेरे को आज तीन साल हो गए, मैंने ढाई लाख रुपए का फार्म भरा था, अभी तक मेरे को कुछ पता ही नहीं है, कोई पता नहीं है उसका।
हाँ।
और आवास भी आता था बीस
आवास जो था।
आवास आवास हाँ आवास का था, कुछ भी नहीं आया, अभी तक नहीं आया, कुछ भी नहीं आया।
हम्म।
मैंने ढाई ढाई हज़ार रुपये दिए हुए हैं फार्म भरने के, अभी तक कुछ भी पता नहीं है उसका।
हम्म। हम्म। आगे आइए,
जिसको मिल जाता एक जन को मिल जाता हल्ला हो जाता साहब मेरे को मिल गया, उन्हीं के आदमी को मिल जाता वही हल्ला मचाते थे, मिल गया उसी का फोटो लग गया, हो गया काम।
उसी का फोटो खींच के लगा देते हैं। क्या नाम है? आगे आइए, अगर बात करना है तो पीछे खड़े होने से क्या होगा, है ना? क्या नाम है तुम्हारा?
राकेश मीणा, राजस्थान से।
राकेश मीणा, कहाँ? राजस्थान से। राकेश, क्या लग रहा है इस बार राजस्थान, यूपी, आगरा सब अगर देखें?
राजस्थान में अब की बार ये है क्या मतलब बीजेपी पूरी पच्चीस की पच्चीस सीट नहीं आएंगी अब की बार।
नहीं आएंगी बीजेपी की। क्यों राजस्थान में क्यों विरोध है? वहां तो स्टेट इलेक्शन भी जीत गई। इधर आओ,
राजस्थान में स्टेट इलेक्शन जीतने के बाद भी बीजेपी की हालत अब भी ख़राब है, क्योंकि वहाँ लोगों लोग अब भी परेशान हैं, क्योंकि वहाँ कर, इतना करप्शन हो रहा है कि पूछो मत कुछ भी। और अब सबसे बड़ी बात कि जो गहलोत सरकार की जो योजनाएं थी वो नीचे लेवल से ऊपर लेवल तक उठी थी, लेकिन अब धीरे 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 उनका स्कोप खत्म हो रहा है। जैसे चिरंजीवी योजना थी, अब चिरंजीवी योजना को डिक्रीज डिक्रीज करके कम कर कम किया जा रहा है, तो गरीब आदमी ही मर रहा है इसमें। सब मतलब ये तो है नहीं कि अमीर आदमी को उससे वो हो रहा है। तो अब की बार डिक्रीज होएंगी सीटें, आप देख लेना जब फाइनल रिजल्ट आए तब जाके।
डिक्रीज होंगी सीटें।
हाँ।
क्या नाम है तुम्हारा?
जी मेरा नाम मोनू है, मैं कन्नौज से आया हूँ।
मोनू कन्नौज से आए हो। क्या लग रहा है मोनू, कौन जीतेगा?
इस बार तो बीजेपी सत्ता से बाहर होगी। आप पूछो क्यों बाहर होगी?
क्यों बाहर होगी? हाँ।
अभी तक यूपी गवर्नमेंट ने एक भर्ती निकाली पाँच साल में।
हाँ। हम्म।
जैसे यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ, मेरा सत्रह तारीख को फर्स्ट में एग्जाम था।
हाँ। हाँ।
पढ़ने वाला बच्चा सौ से एक सौ दस अटैम्प्ट करता है, इतने में सिलेक्शन भी होता है। एक सौ छः क्वेश्चन सही हुए थे।
हम्म।
इसके बावजूद सत्रह को सेकंड शिफ्ट का एग्जाम मतलब फैल गया इधर उधर व्हाट्सएप पे।
हम्म। हम्म।
अठारह वाला हर सोशल मीडिया अब सबके पास पहुंच गया। अब वो यूपी गवर्नमेंट ने ये रद्द कर दिया।
हम्म। हाँ।
इसके बाद इसमें छः महीने का टाइम दिया गया है। मैं गारंटी देता हूँ छः महीने में कभी नहीं हो पाएगा, कम से कम पूरे साल ट्रेंडिंग में चली जाएगी। जैसे भैया ने बताया था सत्ता से बाहर, क्यों सत्ता से बाहर? इसमें ना तो गरीब मर रहा है ना अमीर मर रहा, मर रहा है मध्यम वर्ग का इंसान। बोलो मध्यम वर्ग का क्यों मर रहा?
हम्म।
मध्यम वर्ग का इसलिए मर रहा है क्योंकि उनके मध्यम वर्ग का जो प्राणी होता है उसके बच्चे पढ़ते हैं, लिखते हैं, ग्रेजुएशन करते हैं। इसके बाद जब वो कंपटीशन लेवल में बैठता है, वही पढ़ाते हैं, एक दो रिजल्ट ना दे पाए तो घर वाले भी ताना मारते हैं।
हम्म।
बच्चा पढ़ता है, इसके बाद दुनिया सिर्फ रिजल्ट मांगती है, आप रिजल्ट दे दो तो तो ठीक था, नहीं तो कोई बात था। अब इसके बाद इस हालात पे आ गया हूँ कि जैसे आज मेरा एग्ज़ाम आज भी है, आज S S C G D का एग्ज़ाम है, मैं वो देने आया हूँ। आपका इधर देखा तो मैं इधर चला आया और ये देना है, एग्ज़ाम दूंगा, इसका भी रिजल्ट निष्पक्ष भर्ती कराई जाए, सब कुछ होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं गड़बड़ी होती है तभी तो ये होता है।
मोनू एक चीज़ बताओ, जैसे तैयारी होती है उस पर पढ़ाई पे पैसा लगता है, खर्च होता है, फिर फॉर्म पे खर्च होता है, फिर पेपर लीक हो जाता है, भर्ती रद्द हो जाती है, फिर क्या इतनी हिम्मत बचती है कि उतना ही पैसा लगा के दोबारा पढ़ाई की जाए?
कभी नहीं बचती। जो लड़का तैयारी करता है वो अंदर से अगर टूट गया ना एक बार, तो फिर वो दोबारा तैयारी करने के लायक नहीं था। जैसे इस टाइम मान लो मैं पढ़ाई के साथ साथ मैकेनिकल इंजीनियर सिविल से कर रहा हूँ, ठीक है, इसके बाद सिविल से मैंने पॉलिटेक्निक कंप्लीट किया है, मेरा प्लेसमेंट भी हो गया है बाईस हज़ार रुपये पे, वो मैं अगस्त में कंप्लीट होगा, इसके बाद चला जाऊँगा।
हम्म हम्म हम्म
अब मुझे मजबूरन वो मतलब ज्वाइन करनी पड़ेगी, अब इतना टाइम नहीं रह गया है, क्योंकि जो मैं दोबारा लगातार कंटिन्यू करता रहूँ।
हम्म
ये होता है युवा, अच्छा ये बताओ, युवा इतनी तैयारी करते हैं, आप एग्जाम कैंसिल हो जाते हैं तो क्या रहेगा?
हम्म
R O R R O A R O का एग्जाम कैंसिल हुआ, लेखपाल भर्ती वो भी कहीं ना कहीं गड़बड़ी हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा दो ना। आप बोलते फांसी दे देंगे, ये कर देंगे, हम बुलडोजर, घंटा बुलडोजर चलता है, हमें दिखाएं कहाँ चला बुलडोजर।
वो तो बुलडोजर चलाते हैं। हम्म
ऐसे बुलडोजर चलने से क्या होता? चलाओ, निष्पक्ष दो, सामने दिखाओ जनता के सामने। हाँ, जहाँ से अगर लीकेज हुआ, कोई भी बात हुई तो उसे तुरंत दीजिए ना एक्शन, लो उस पर। क्यों नहीं एक्शन लिखते?
हम्म
चुनाव आया, गैस फ्री बांट दी दो चार बार, इसके बाद कर दिया राशन दे दिया।
हम्म
गरीब जो होता है, निचली वर्ग का इंसान जो मतलब दिन पर दिहाड़ी करने को कहता है चलो दो महीने में राशन डबल मिल गया या कंटिन्यू छः महीने तक फ्री मिलेगा, वही वोट देता है।
हम्म
समझदार युवा कभी नहीं देगा, अपने मन से चुनाव करेगा वही देगा। वही मोदी गीत गाते हैं, मोदी भक्त होते हैं, वो कहते रहते हैं। मैं सही कह रहा हूँ। यूपी के लिए तो सिर्फ अखिलेश अच्छा है, वो जब भी आया मतलब ठीक किया उसने। अगर भर्ती कैसे भी हो पूरी कराओ, अगर बंदे में दम होगा, काबिलियत होगी तो एक बार भर्ती में वो ज्वाइन जरूर रहेगा, कैसे भी कराए।
हम्म
बात बात वैकेंसियों की की जाए तो वैकेंसियों के मामले में मतलब मोदी सरकार बिल्कुल फैल रही है। जो वादे किए हैं इन्होंने युवाओं से, बिल्कुल युवाओं को ठग लिया। युवा एक इस इस सदमे में आ गया कि मतलब ज़्यादा मैक्सिमम लोग सुसाइड की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, क्योंकि उस क्योंकि जो वादे किए थे, जो लोगों ने बाहर रह के जो तैयारी करी थी, उस हिसाब से उनको वैकेंसी ना मिल पाई। इस वजह से लोग त्रासदी में आ गए, बच्चे सब तरह सब तरह से परेशान हैं। सबसे बड़ी बात है कि जो एक रेलवे में वैकेंसी आई थी, वो अब तक भी उसकी वेटिंग को भी क्या कभी क्या, आज पाँच छः साल हो गई। अब आप ही बताओ, एक बंदा पाँच छः साल से तैयारी करेगा और पाँच छः साल में एक भर्ती कंप्लीट होगी, उसे भी लास्ट में अभी एक रोजगार मेला के नाम से उसे परेशान किया जाएगा। दो तो तीन तीन महीने में एक ही बार रोजगार मेला दी, रोजगार मेले में उसी बंदे का नाम उसी उसी में आ रहा है, फिर दूसरी बार रोजगार मेले का नाम उसी बंदे में, मतलब एक ही बंदे को चार चार बार जोड़ के उसको दिखाया जा रहा है कि हमने इतने रोजगार दे दिए रेलवे में, इतने रोजगार दिए, अरे कहाँ है दे दिए रोजगार, अब तक कुछ भी नहीं। बंदे के साथ मतलब इन्होंने धोखा किया है युवाओं के साथ, हमेशा सबसे बड़ा धोखा किया है इन्होंने, और ये मिलेगा इन्हें आने वाले चुनाव में।
युवाओं के साथ तो आगरा की पब्लिक हो या पूरे देश की पब्लिक, युवा इस सरकार से नाराज है बड़े स्तर पे, क्योंकि आप पिछले दस साल में देखेंगे तो भयंकर स्तर पर सरकारी भर्तियों के पेपर लीक होते हैं, कहीं घूसखोरी की खबर आ जाती है, पेपर लीक होने के बाद छात्र प्रोटेस्ट करते हैं कि तुरंत कराया जाए तो उन पर लाठी चलती है। लखनऊ के विजुअल आपने देखे होंगे।
एक आम परिवार जिसकी आमदनी औसत होती है, जो अपने दो बच्चों को पहले स्कूल में पढ़ाता है, उसके बाद कॉलेज ले जाता है, फिर इस उम्मीद के साथ उनकी तैयारी कराता है कि वो कुछ करेंगे, कहीं नौकरी करेंगे और परिवार का खर्च उठाएंगे। अगर उस बच्चे की नौकरी नहीं लगती है तो सिर्फ परिवार हताश नहीं होता है, बच्चा भी हताश होता है। और इस हताश माहौल में कई बार वो गलत कदम भी उठाते हैं। सरकार की जिम्मेदारी है कि अगर उसने दो करोड़ रोजगार का वादा किया था तो कम से कम एक करोड़ सत्तर लाख का आंकड़ा तो छुए। पिछले दस साल की सरकार में बीस करोड़ रोजगार का ग्राफ है, लेकिन मिले दो करोड़ भी नहीं है। अब आपको तय करना है कि इस बार 2024 के चुनाव में क्या होना चाहिए। फिलहाल आगरा की पब्लिक का मूड आपने सुना और कल मथुरा की पब्लिक का भी मूड सुना था। अब हमारी चुनाव यात्रा यहां से पहुंचेगी सैफई, जहां पर अखिलेश यादव के गढ़ में होगा चुनावी दंगल और हम आपको बताएंगे आगे की अपडेट्स। तब तक के लिए आप Molitics को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें। हम आपके शहर में कब आएं ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और बने रहिएगा हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।